हाई फ्रेंट्स, वेलकम बैक, माय अट्रिक चैनल बैलोजी वाला डीके फ्रेंट्स हम लोग पढ़ रहे हैं फाइलाम प्रोटो जोवा, प्रोटो जोवा में हम पढ़ते हुए आचुके हैं अमीबा की ओर हमारे अगले इसके प्रिवियस वीडियो में हमने अमीबा का फर्स्ट पार्ट का इस्टडी किया हुआ है आज हम अमीबा के सेकंड पार्ट का इस्टडी करेंगे ठीक है तो चलिए सुरुआत करते हैं साइटो प्लाज्म आफ अमीबा या अमीबा का साइटो प्लाज्म तो स ictoplasm और indoplasm cytoplasm differentiated into ictoplasm and indoplasm clear है cytoplasm क्या है ictoparm और indoplasm में बटा हुआ तो सबसे पहले हम बात करते हैं ictoplasm की ictoplasm ictoplasm मतलब किनारे की तरब ictoplasm मतलब cytoplasm जो है किनारे की तरफ इकत्रित है इसको क्या करे है ictoplasm या ictoplasm के नाम से जान रहे हैं ये thin layer होती है और transparent होता है ठीक है पहली line हमारी क्या है कि ये thin layer है बहुत पतली layer है और transparent है ठीक है जहां जहां पर pseudopodia पाया जाएगा ये layer क्या होगी thin हो जाएगी ठीक है जहां जहां पर pseudopodia arise हुए है वहां पर ictoplasm क्या होता है thin हो sorry ठीक हो जाता है मतलब मोटी हो जाती है और उसको हम क्या कहते है haline cap तो कह सकते हैं कि this layer is thick in pseudopodia pseudopodia में ये layer क्या है ठीक है और उसको हम क्या बोलेंगे hyaline cap याद रखिएगा hyaline cap क्या है कि जो ictoplasm है वो thin layer है लेकिन जहां-जहां pseudopodia पाय जा रहा है वहां पर ictoplam क्या ठीक हो जा रही मतलब मोटी हो जा रही है और उसको हम क्या बोलें hyaline cap ठीक है चले इसका जो internal part होता है internal part is mode of plasma gel ठीक है उसको अंदर की तरफ जो होता है उसको हम क्या बोलना है gel plasma gel internal part को हम plasma gel के नाम से जानते हैं ठीक है और एक amoeba का species है amoeba proteus ठीक है सबसे common amoeba proteus amoeba proteus में क्या होते हैं बहुत सारे उभार दिखाई देते हैं ॥े प्लाजम में बहुत सारे उभार दिखाई देते हैं amoeba proteus contain various in ॥े प्लाजम में इक्तो प्लाजम इक्तो प्लाजम में बैरियस क्या होते हैं that means उभार देखने को मिलते हैं सहायता करता है and adhere amoeba to ground ठीक है फिर से समझ लीजिएगा कि amoeba proteus के जो इक्तो प्लाजम में होते हैं रिस का मतलब उभार से finger-like structure और उस उभार को हम बोल रहे है longitudinal result उसका कार क्या है उसका कार function है friction में friction का मतलब घर सबुदपन करना क्योंकि आज जानते हैं कि जैसे हम आप cycle या motor या pedal भी चल रहे हैं तो क्या है कि जमीन और अर्थ और हमारे पैरों के बीच में friction लग रहा है जिसके कारण हम फिसल नहीं रहे हैं अगर वह friction समाप तो हो जाए तो फिर क्या होगे हम फिसल जाएंगे ठीक है तो बारिस की दिनों में कीचर लगने से friction क्या होता है कमजोर हो जाता है इसलिए हम फिसल जाते हैं तो वहाँ वह friction उत्पन करते हैं जिसकी कारण अमीबा क्या होता है ग्राउंड से चिपक जाता है ठीक है यह तो रहा उसका इक्टो प्लाज्म अमीबा का अब हम बात करेंगे इंडो प्लाज्म की ठीक है सेमी ट्रांस्पेरेंट एंड ग्रेन्यूलर और कैसा है ग्रेन्यूलर दानेदार है ठीक है मतलब उसमें बहुत सारे कड़ी का मैं संरचनाई देखने को मिलती है ठीक है और अमीबा के अंदर जितनी भी स्ट्रक्चर पाए जाते हैं सब इंडो प्लाज में पाए जाते हैं तो अगला पॉइंट हम यह कह सकते हैं कि आल दे इस्ट्रक्चर प्रेजेंट इन अमीबा प्रेजेंट इन अमीबा केप्ट इन इंडो प्लाज सभी कहां रखे गए हैं इंडो प्लाज में के अंदर यह कह सकते हैं कि सभी जो इस्ट्रक्चर होते हैं मीबा में वो इंडो प्लाज में के अंदर पाए जाते हैं ठीक है एक साइन्टिस्ट है मास्ट एकार्डिंग टू मास्ट ठीक है इंडो प्लाजम क्या होते हैं दो भागों में बटा होता है according to Mars इंडो प्लाजम divided into two parts ठीक है इसकी जो internal part होते हैं उसको हम बोलते हैं sol, प्लाजमा sol उसको हम क्या बोल रही है प्लाजमा sol ठीक है और जो peripheral किनारे की तरफ भाग होता है, peripheral उसको हम बोलेंगे plasma gel, याद रखिएगा, यह अभी आगे काम देगा, ठीक है, तो endoplasm क्या है, माश्ट के अनुसार दो भागों में बटे गए हैं, internal part जो endoplasm का सबसे अंदर की तरह भाग है, उसको हम plasma sol बोल रहे हैं, और जो peripheral भाग है, उसको हम plasma gel के नाम से जानते हैं, ठीक है, लेकिन, हम बात करते हैं, इंडoplasm mast के अनुसार, यह mast scientist है, उनके अनुसार क्या होता है, इंडoplasm को दो भागों में बाटा गया, internal part plasma sol, peripheral plasma gel, but electron microscope की structure की साहता से अगर इसका structure देखा जाए, but em, that means electron microscope, ठीक है, does not show this type of division, ठीक है, यह line याद रखियेगा, की electron microscope इस तरह का कोई भी division नहीं बताता है, हैं, इसलिए हम कर सकते हैं, hence, all the endoplasm is sol, और सभी क्या होते हैं, whole endoplasm क्या होता है, sol होता है, ठीक है, तो इसको दो भागों में बाटा गया है, इसको हमने कहा की, plasma sol, plasma gel, किसके अनुसार, mast के अनुसार, लेकिन electron microscope बताता है की, इस तरह का कोई भी division देखने को नहीं मिलता है, उसके endoplasm में, इसलिए पूरे structure को हमने रख दिया, sol के अंतरगत, ठीक है, याद है, चलिए, अब यह आप इतना नोट कर लेजिए, उसके बाद हम nucleus की तरफ चलते हैं, चलिए, बात करते हैं हम nucleus की, ठीक है, तो जो amoeba में mostly जो nucleus पाए जाते हैं, वो single पाए जाते हैं, that means, जो amoeba होता है, वो क्या है, uninucleate होता है, तो normally, amoeba is uninucleate, ठीक है, बट कुछ species ऐसी हैं, जिसमें एक से अधीक भी nucleus देखने को मिलते हैं, वो है आपका amoeba diploidea, amoeba diploidea, नाम सी clear है, diploidea मतलब two nuclei, इसमें two nucleus पाए जाए, उसको हम क्या कह रहे हैं, amoeba diploidea, amoeba diploidea में क्या होते हैं, two nucleus देखने को मिलते हैं, normally क्या होते हैं, uninucleate होते हैं, बट amoeba diploidea में two nucleus देखने को मिलेंगे, उसके बाद एक और species है, इसका amoeba pelomixa, amoeba pelomixa, इसमें क्या होते हैं, एक से अधीक, मतलब दो से भी अधीक, इसलिए इसको हम कहते हैं, multinucleates, multinucleates, that means, amoeba diploidea में आपको two nucleus देखने को मिलेगा, और amoeba pelomixa में multi-nucleates, एक से अधीक के अंदर देखने को मिलेंगे, अगर हम बात करें कि nucleus के अंदर, क्या होते हैं, एक protein का fiber present होता है, मतलब protein के तन तुपाई जाते हैं, उसको हम कहते हैं, honeycomb lettuce, properties, तो कह सकते हैं, in nucleus, a network of protein fiber, एक network का protein fiber, present inside nuclear membrane, मतलब nucleus के अंदर क्या होते हैं, nucleus membrane के अंदर की तरह पर एक protein fiber पाया जाता है, जिसको हम क्या कहेंगे, honeycomb lettuce, honeycomb lettuce, जिसको हम क्या कह रहे हैं, honeycomb lettuce कह रहे हैं, और इसका function क्या होगा, एक सा function होगा कि ये क्या करेंगे, shape of nucleus, मतलब nucleus को shape देने का कारे करता है, या maintain करने का करता है, कह सकते हैं कि maintain shape of nucleus, ठीक है, तो honeycomb lettuce का कारे क्या है, कि ये nucleus के shape को maintain करने का कारे करता है, ठीक है, और ये है क्या, है ये, कि ectoplasm के नीचे, sorry, nuclear membrane के नीचे protein की fiber पाय जाते हैं, इसको हम honeycomb lettuce कह रहे हैं, और ये nucleus के shape को maintain करने का कारे करता है, ठीक है, और जो amoeba का nucleus होता है, amoeba nucleus is massive nature, massive in nature, अब यहाँ एक term आया है, massive, ठीक है, massive का मतलब क्या है, कि जव nuclear plasma, मतलब यह nuclear plasma बहुत कम मात्रा में, और nuclear material, that means chromosome अधिक मात्रा में पायजा है, तो उस condition को क्या कहेंगे, massive, ठीक है, इसका मतलब क्या है, कि chromatin material is more, इसका मतलब है, chromatin material is more, बट, ठीक है, chromatin material क्या है, बहुत ज़्यादा है, लेकिन nucleoplasm, less in quantity, nucleoplasm, less in quantity, ठीक है, तो amoeba का जो nucleos होता है, massive nature का होता है, मतलब उसमें, chromatin, बहुत अधिक मात्रा में पायजाते हैं, chromatin material, क्या होते हैं, अधिक मात्रा में पायजाते हैं, लेकिन nucleoplasm, क्या होते हैं, less quantity में होते हैं, ठीक है, तो यह तो रहा, nucleus, ठीक है, उसके बाद करते हैं, हम contractile vacules की, contractile vacules, ठीक है, sort miss को हम cv के नाम से भी, जान सकते हैं, ठीक है, तो यह हमारा contractile vacules हुआ, ठीक है, contractile vacules क्या है, कि यह पीछे से आप पढ़ते चले हैं, यह परामेसियम से ही पायजा रहे हैं, और यह पूरे proto-zone में आप देख रहे हैं, लगभग कि यह asmo regulation में help करता है, मतलब कि body में fluids, that means water और salt को maintain करने का कारी करता है, ठीक है, तो contractile vacules के जो numbers होते हैं, तो only one in numbers, ठीक है, संख्या कितनी होती है, एक होती है, ठीक है, इंडो प्लाज में present होता है, present in, इंडो प्लाज, ठीक है, उसके बाद, function की अगर हम बात करें, तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, कि इसका function क्या है, asmo regulation है, इसका function क्या है, asmo regulation, ठीक है, तो contractile vacules, एक की संख्या में पायज आते हैं, इंडो प्लाज में ये present होता है, और इसका function है, asmo regulation, ठीक है, और ये क्या होते हैं, कि contractile vacules क्या होते हैं, equivalent होते हैं, kidney के, CV, equivalent to, kidney, of higher animal, मतलब higher animal का जो kidney, kidney का काम करता है, asmo regulation में help करता है, excretory product, मतलब excretory product को बाहर निकालने का काम करता है, तो यहां भी क्या होते हैं, यह उसी तरह का कार, यहां पर contractile vacules करता है, इसलिए हमने कहा है, कि contractile vacules equivalent to kidney, of higher animal, clear है, चलिए, यहां इसी को मतलब उसमें, kidney की unit आप जानते हैं, nephrons, या urini ferrous tubules, सब के समान हो सकता है, यह ने फ्रांस के समान हो भी हो सकता है, urini ferrous tubules के समान भी हो सकता है, चीक है, इसी में एक feeding canal पाई जाती है, तो feeding canal, और radiating canal, चीक है, feeding canal और radiating canal से क्या होते हैं, पानी इंटर करता है, ठीक है, water इंटर, collect water from cytoplasm and drain out and drain out contractile vacuole तो उसको हम कहेंगे डाइस्टॉ तो उसको हम कहेंगे डाइस्टॉ पानी को क्रेक्ट करता है कहां, साइटो प्लाज्म से और उसको कहां भेज़ देता है, कंट्रक्ट्राइल बेक्क्योल्स में ठीक है, अगर हम बात करें, कि increase of cv, अगर cv क्या होती है, water के भरने से अगर बढ़ जाती है, size उसकी increase हो जाती है, तो उसको हम कहेंगे डाइस्टॉ ठीक है, तो इतना नोट कर लेजे, फिर उसके बाद हम इसके parts को आगे बताते हैं, मैंने आपको कहा कि contractile बेक्क्योल्स में जब water भर जाएगा तो उसकी size क्या होगी बढ़ जाएगी, और जब size बढ़ जाएगी तो उसको हम कहेंगे diastol, ठीक है, तो कह सकते हैं कि increasing of cv due to feeling of water, पानी के बढ़ने के कारण, तो इसको हम क्या बोलेंगे diastol बोलेंगे, तूपू इसको हम क्या बोलना है diastol, जब diastol होगा आप सोचके कि पानी ज्यादा भर जाएगा तो क्या होंगे किनारे की दीवार गुंबारे की तरफ फट जाएगा और जब फट जाएगा तो पानी क्या होगा बाहर निकल जाएगा जब बाहर निकल जाएगा तो तो इसको नाम दिया गया है कंट्रक्टाइल मतलब सिकुडने और फैलने वाली रिखती क्या खाली अस्थान तो इसमें क्या हो रहे हैं कि आप देख रहे हैं पानी भर रहा है तो उसके कारण उसकी जो साइज है वो बढ़ जा रही है और पानी फिर कैसे बाहर निकल रहा है क अजकी उसके जो प्लाजमा लेमा है प्लाजमा लेमा ब्रस्ट मतलब फट जाते हैं एजू फटने के बाद पानी क्या हूसा है बाहर की और फेक दिया जाता है फिके तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे सिश्ट़ैक षबियोट होते हैं when cv large it brushed near plasma lemma and water is thrown out and water is thrown out बाहर की ओर ढखेल दिया जाता है और इसी प्रक्रिया को आप क्या बोलते हैं सिश्टॉल ठीक है इसको क्या कह रहे हैं सिश्टॉल कह रहे हैं अब सूचिए अब पानी को रिसीब करने के लिए उसको बाहर ढखेलने के लिए energy क्या हो सकता होगी तो वह energy देने का काम कौन करता है mitochondria इनर्जी देने का काम कौन कर रहा है mitochondria इसलिए contractile बेक्योल के चारो तरब बहु सारे mitochondria होते हैं तो कह सकते हैं कि maximum energy used in this process maximum energy used in this process so many mitochondria surrounds the CV इसलिए बहु सारे mitochondria क्या करते हैं CV को घेरे रहते हैं अगर functional CV को क्या क्या करें कि functional CV को kept in distilled water distilled water में रखा जाए अमीबा को तो उसकी जो CV होगी functional CV उसकी size क्या होगी बढ़ जाएगी तो functional CV of amoeba अगर अमीबा को ट्रांसफर किया जाए fresh water to marine water इस अमीबा ट्रांसफर टू ट्रांसफर ट्रांसफर फ्रॉम फ्रेस वाटर टू मेराइन वाटर ट्रांसफर किया जाए तो CV क्या होगा disappear हो जाएगा मतलब CV गायब हो जाएगी ठीक है और जब इसको फिर से distilled water में रखा जाएगा उस अमीबा को तो एक नया CV बन करके तयार हो जाएगा ठीक है तो when amoeba is transferred to distilled water new CVs form हम देख रहे हैं कि जब उसको distilled water रखा जा रहा है तो CV की size क्या हो रही increase हो जा रही है ठीक है लेकिन अगर उसको हम fresh water से marine water में ले जा रहे हैं तो CV disappear that means गायब हो जा रही है फिर उसको जैसे ही हम फिर से ला रहे हैं amoeba को distilled water में एक नए CV का formation हो जाता है ठीक है एक star point इसमें यह है कि systol जो होते हैं वो sudden होते हैं systol is sudden मतलब अच्छानक होते हैं but diastole is gradual मतलब धीरे-धीरे होता है ठीक है systol क्या होते हैं जल्दी से होते हैं but diastole क्या होते हैं gradual that means धीरे-धीरे होता है याद रखिएगा contractile baccule का systol तेजी से होता है diastole धीरे से होता है ठीक है चलिए बात करते हैं food baccule की अगली हमारी headline होगी इसमें हम यह हम पढ़ेंगे food baccule ठीक है क्या पढ़ रहा है हम food baccule food baccule की अगर हम बात करें तो indoplasm में many food baccule पाय जाते हैं food baccule की संख्या एक सेधिक होती है और present होता है indoplasm में एक structure मैंने आपको शुरू में बता दिया था कि जितने भी structure पाय जाते हैं सब इंडो प्लाज में पाए जाते हैं तो इसलिए इंडो प्लाज में पाए जाते हैं और प्रति एक बार जब भोजन को इंगल्फ या इंजेस्टेड किया जाता है तब और उतनी बार एक नए फूड वेक्क्योल का फॉर्मेशन होता है तो वेन फूड इस इंजेस्टेड न्यू अन्यू फूड वेक्क्योल इस फॉर्म याद रखिएगा जितनी बार वो फूड को इंगल्फ करेंगे उतने बार नए फूड वेक्क्योल का निर्माड हो जाएगा ठीक है जो डाइजेस्ट होता है डाइजेस्ट ठीक है डाइजेस्ट अकरिन फूड वेक्क्योल तो डाइजेस्ट कहां पाज़ा रहा है फूड वेक्क्योल के अंदर ठीक है फंक्शनरी जो फूड वेक्क्योल होता है वो हाईयर प्लांट के अलिमेंटरी कैनाल की तरह कार करता है तो कह सकते हैं कि फूड वेक्क्योल को रिलेटेड वीट एलिमेंटरी कैनाल आफ हाईयर एनिमल ठीक है तो कह सकते हैं एक्षिवखोल फुक्षिवखोल फुक्षिव तोस्चेवखोल दीक हैं हैं से तो ख्षिवखोल कानल एनिमेंटरी कैनाल गायर एनिमल यहां से question ऐसे भी बन सकते हैं आपके कि amoeba में higher animals के elementary canal के समान है तो वो कौन सा है food vacuol digestion कहां हो रहा है food vacuol में और food vacuol पाय कितने जार है many numbers that means उनकी संख्या काय बहुत जादा है तो यह तो रहा food vacuol इतना आप note करिए फिर देखते हैं आगे आईए अब बात करते हैं locomotion in amoeba तो एक चीज़ आपने पीछे से यह जान लिया है कि amoeba में जो locomotion होता है वो pseudopodia के द्वारा होता है तो amoeba क्या है you know that amoeba is polypodial animal ठीक है amoeba कैसा है polypodial animal है but एक समय पर एक ही locomotion में एक समय पर एक pseudopodia यूज किया जाता है इसलिए इसको हम कह रहे हैं monopodial but the locomotion is but locomotion is monopodial ठीक है लेकिन locomotion कैसा है monopodial है ठीक है अब monopodial का मतलब एक समय पर single pseudopodia का यूज किया जाता है ठीक है तो used single pseudopodia ठीक है अब single pseudopodia का एक समय पर यूज किया जाता है और इस प्रकार के movement को ही हम amoeboid movement के नाम से जानते हैं कि pseudopodia एक से अधिक पायज आ रहे हैं लेकिन एक समय पर एक ही pseudopodia का यूज किया जा रहा है इसलिए इसको हम amoeboid movement के नाम से जानते हैं ठीक है तो जो locomotion होता है locomotion आफ हमीबा completed in three stage ठीक है तो locomotion आफ हमीबा completed in three stage ठीक है तीन प्रवस्थाओं में होता है कैसे पहला क्या है adhesion with base आपको याद होगा अभी ज़स्ट पहले हमने बताया आपको कि इक्टोप्लाज में क्या होते हैं बहुत सारे projection like structure दिखाई देते हैं जिसको आप longitudinal ridge कहते हैं तो longitudinal ridge और कुछ ions जैसे calcium ion ठीक है और magnesium ion की सहायता से वो क्या होते हैं किसी बेस से चिपक जाते हैं ठीक है तो adhesion with base में क्या होगा कि longitudinal ridge और सम आयन like calcium ion और magnesium ion ठीक है यह क्या करते हैं किसी बेस से अमीबा को चिपकाने में सहायता करते हैं तो पहले क्या होगा अमीबा किसी बेस से चिपक जाएगा ठीक है फिर दूसरा इसमें क्या है inter conversion of sol and gel inter conversion of sol and gel sol और gel का inter conversion और यह क्या करता है यह जो inter conversion है मतला आपस में मिलना है यह क्या करते हैं pseudo-podia के formation में सहायता करते हैं तो कह सकते हैं कि essential for formation of pseudo-podia ठीक है यह pseudo-podia के formation में सहायता करते हैं ठीक है उसके बाद contraction in body contraction in body उसके बाद क्या होगा बाद क्या होगा बादी में उसके contraction security आएगा और security के कारण amoeba क्या होगा amoeba forward मतलब आगे की तरफ बढ़ जाएगा तो amoeba move forward by this contraction ठीक है तो हमने देखा कि locomotion जो होते हैं amoeba में वो three stage में complete होते हैं ठीक है adhesion with waste interconversion of soil and gel contraction of contraction in body ठीक है तो यह तो था कैसे locomotion होता हैं लेकिन इस locomotion के संबंध में कई theories दी गई हैं उन theories के बारे में भी हम यहाँ पर चर्चा करेंगे तो अगली हमारी heading होगी theories related with locomotion ठीक है theories related with locomotion locomotion के संबंध में कौन-कौन सी theory दी गई है इसमें जो सबसे पहली theory दी गई है उसका नाम है rolling movement theory rolling movement theory ठीक है इस theory के जो प्रतिपादक है वो है जेनिंग्स ठीक है इस theory को देने वाले scientist के नाम क्या है जेनिंग्स है इनके अनुसार क्या होता है अमीबा जो होते है फुटबाल के तरह roll करता है जैसे फुटबाल घूम की तरह आगे जा रहा है उसी तरह से अमीबा क्या होता है roll करता है और उस roll के कारण ठीक है क्या होते हैं यह amoeba एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक जाते हैं according to this theory amoeba roll like a football amoeba क्या होते हैं फुटबाल की तरह roll करते हैं लेकिन यह amoeba की केवल दो species के लिए यह थीरी मानने होती है चीक है और वो दो species हैं amoeba बीरुकोसा और amoeba इस्ट्रेटा दो species ऐसे हैं जैनिक्स ने बताया कि यह दोनों क्या करते हैं फुटबोल की तरह roll करते हुए लुड़कते हुए यह आगे की तरह बढ़ जाते हैं इसलिए को आगया rolling movement theory proposed by zennings याद करिए आगे हम ये इतना note कर लिजे आगे और theory की बात करते हैं चलिए आगे हम theory की बात करते हैं अगली theory है contraction theory ठीक है अगला जो theory दिया गया लोको मोशन के संबन में वो है contraction theory ठीक है अगली theory क्या है contraction theory प्रपोज्ड बाई sluds प्रपोज्ड बाई sluds ठीक है sluds ने क्या कहा कि जो contraction होता है अभी आपने उपर पढ़ा कि जो pseudopodia का लोको मोशन होता है वो three stage में होता है eddy hair with waist formation of pseudopodia and contraction of body या inter conversion of soul and gel तो उसमें हमने देखा कि लोको मोशन जो होते हैं वो three stage में complete होते हैं तो यह लेकिन sluds क्या कह रहे हैं कि जो body होती है वोई contract होती है और pseudopodia का formation हो जाता है लेकिन only contraction is not possible for formation of pseudopodia hence this theory is not accepted तो कह सकते हैं कि यहां यह क्या महा से कह रहे है कि pseudopodia is formed by contraction लेकिन only contraction is not responsible for formation of pseudopodia hence this theory is not acceptable clear है याद रखिएगा आगे है अगली theory कहती है तो walking movement theory को दिया डेलिंजर ने इसको दिया डेलिंजर ने इनके अनुसार क्या है contractile becules जो होते हैं वो क्या होते हैं responsible for amoeba movement या amoeboid movement ठीक है यह इन्होंने कहा कि contractile becules जो होते हैं जब खुडते हैं या फुलते हैं तो वो responsible होते हैं locomotion of amoeba game तो इन्होंने बताया कि contractile becules is responsible for amoeba movement ठीक है contractile becules is responsible for amoeba movement यह डेलिंजर कह रहे हैं walking movement theory में ठीक है इसके कारण जो आपके pseudoporia बनते हैं वो किसी body से आधा से चिपक जाते हैं और body को force करके वो एक आगे बढ़ जाते हैं ठीक है अगला है surface tension theory ठीक है इसको दिया बर्थोल्ड ने ठीक है surface tension theory given by birth hold इन्होंने बताया कि जो pseudoporia का निर्माड होता है वो surface tension के कारण होता है ठीक है तो कह सकते हैं pseudoporia formed due to differentiation in differentiation in surface tension ठीक है of body of amoeba amoeba के body में जो surface tension होते हूँ उनके differentiation के कारण ठीक है और ground ground के बीच में जो surface tension प्रिष्ट तनाव है उनमें differentiation होता है जिसके कारण pseudoporia का निर्माड होता है उस pseudoporia की साहता से amoeba locomotion में help करता है ठीक है चलिए अगला है fountain zone theory fountain zone theory given by alien ठीक है उसको किस ने fountain zone theory को किस ने दिया alien ने दिया ठीक है इन्होंने बताया कि sol जो होते हैं वो periphery पर पाए जाते हैं और जो gel होते हैं वो inside पर पाए जाते हैं तो alien के अनुसार sal in peripheral while gel internal ठीक है और यह जो gel होता है this central gel moves like a fountain एक धारा की तरह move करता है moves like a fountain in the direction of locomotion और gel जो होता है वो दिस दिसा में locomotion होना है उसमें fountain की तरह कारी करता है ठीक है और यह fountain क्या करता है pressure apply करता है fountain apply fountain apply pressure और यह की pressure उत्पन करता है over ectoplasm and pseudopodia is 4 और इसके current क्या होता है pseudopodia का निर्माण हो जाता है and pseudopodia is 4 ठीक है बट लेकिन अभी हमने पीछे पढ़ा की जो gel होते हैं वो peripheral पर पाए जाते हैं sol क्या होता है internal में पाए जाते हैं यह always क्या होता है peripheral पर gel पाए जाते हैं sol जो होते हैं internally पाए जाते हैं इसलिए इस theory को भी accept नहीं किया गया तो यह theory भी मान नियाद उप्यूक्त नहीं बैठती है लोको मोसन के संबन में अमीबा के ठीक है आगे है sol gel theory तो अगली theory है sol gel theory या change of viscosity theory ठीक है इसको हम बात करते हैं हम sol gel theory की sol gel theory ठीक है sol gel theory को देने वाले जो scientist का नाम है वो hymen है बस इसका जो detail study किया detail study given by mast and pantene mast और pantene ने किया ठीक है तो इसमें होता क्या है कि जो अभी हमने पीछे पढ़ा है कि जो pseudopodia का formation होता है due to the interconversion of sol and gel ठीक है तो इसमें इन्होंने बताया कि pseudopodia is form due to interconversion of sol and gel ठीक है और यह widely acceptable theory है widely acceptable theory सबसे ज़्यादा जो accept की गई theory है वो है sol and gel theory ठीक है क्योंकि पीछे हमने पढ़ा कि आपने देखा कि interconversion of sol and gel जिसके कारण pseudopodia का formation होता है body contract होती जिसके कारण amoeba put forward आगे की और बढ़ता है ठीक है तो यह सबसे important theory है और हमने वहाँ यह जाना था कि जो outer jelly like भाग होता है outer jelly like outer में क्या होगे plasma gel कहा जाएगा उसको ठीक है और inner fluid like उसको हम बोलेंगे plasma salt clear और इसके संबंद में कुछ theory दी गई है some theories are given about salt and gel theory दो theory दी गई है जिसका नाम है molecular folding unfolding theory molecular folding and unfolding theory ठीक है यह theory आपके इसके संबंद में दी गई है कि हाँ यह theory सही बताती है दूसरा है contraction hydraulic theory contraction hydraulic theory ठीक है चलिए यह तो रहा theory according to locomotion ठीक है अब बात करते हैं nutrition nutrition in amoeba nutrition in amoeba ठीक है amoeba जो होते हैं holozoic या geotrophic होते हैं that means animal like जो कि animal की तरह भोजन को ग्रहन करते हैं ठीक है और feed by phagocytosis पड़ा होगा आपने यह प्रक्रिया phagocytosis ठीक है भोजन क्या होते हैं phagocytosis के द्वारा इंटर होते हैं और amoeba जो होता है omnivorous होता है amoeba is omnivorous सर्वाहरी ठीक है amoeba is omnivorous ठीक है और digestion आपने पीछे पढ़ा था कि digestion कहा होता है food बेक्क्योल में होता है ठीक है आगे हम बढ़ते हैं मेथड आफ फूट इंजेशन कैसे food अंदर की और जाता है या कैसे food को इंगल्फ किया जाता है हमने बस nutrition पढ़ा nutrition कैसा होलो जोई क्या जू ट्रॉफिक टाइप का है feed by phagocytosis amoeba is omnivorous और digestion कहा होता है food वेक्क्योल में होता है पिसे हमने इसको पढ़ लिया था तो मेड़ा method of food ingestion इसमें सबसे पहला क्या है import सबसे पहले क्या होता है import होता है import में क्या है passive and passive food ingestion in amoeba take place by import या कह सकते हैं कि passive food ingestion in amoeba ठीक है उसको हम क्या बोलेंगे import बोलेंगे याद रखिएगा passive food ingestion हो रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे import बोलेंगे ठीक है और दूसरा क्या है circumvallation इस प्रक्रिया के द्वारा क्या होता है कि amoeba प्रे को इंगल्फ कर लेती है by this action amoeba ingulph the prey ठीक है यहां से question कि किस प्रक्रिया के द्वारा amoeba किसी प्रे या सिकार को पकड़ता है तो वो क्या है circumvallation circumvallation क्या है कि जब किसी प्रे को ingulph निगल लिया जाए तो उस प्रक्रिया को क्या कह रहे हैं circumvallation ठीक है हल्गा है circumference circumference यह इनवेजियेशन के नाम से भी जानते हैं इनवेजिनेशन ठीक है जब किसी motionless या inactive organism के पास अमीबा या उसको ingulph करें तो उस प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे circumference या इनवेजियेशन या इनवेजियेशन ठीक है जब अमीबा क्या होंगे contact में आते हैं किसके less active या motionless organism है तो उस प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे circumference या इनवेजियेशन ठीक है इतना नोट कर लिए फिर बात करते हैं अधिये बात करते हैं डाइजेशन इन अमीबा डाइजेशन ठीक है डाइजेशन जो होता है अभी आपने पढ़ा कि कि डाइजेशन अकर इन फूड वेक्योल ठीक है डाइजेशन कहा हो रहा है फूड वेक्योल और फूड वेक्योल क्या हो रहा है सेल के अंदर इंडो प्लाज में पाय जा रहा है इसलिए कर सकते हैं कि अमीबा में जो डाइजेशन होता है वो इंट्रा सेलूलर होता है क्लिर है डाजेशन इंट्रासेललर और अकर इन फूड वेक्क्योल डाजेशन इंट्रासेललर है और फूड वेक्क्योल में पाएज आ रहे हैं ठीक है आगे हम बात करें तो जो फूड वेक्क्योल होता है फूड वेक्क्योल ठीक है वो हाइयर एनिमल के गट से गट आफ हाइयर एनिमल elementary canal के समान होता है सितूलना की जाती है comparable मतलब हाइयर एनिमल के गट और elementary canal के समान क्या होता है food फूड बेक्योल होता है या तो गैस्ट्रो वैस्कुलर कैविटी आफ हाइड्रा जैसे हम मैमल्स में क्या होते हैं अलिमेंटरी कैनाल पाये जाते हैं डाइजेशन के लिए ठीक उसी तरह से यहां फूड बेक्योल अमीबा में उस एलिमेंटरी कैनाल की तरह काम करता है जैसे हाइड्रा में गैस्ट्रो वैस्कुलर कैविटी पाये जाती है उसी तरह से यहां पर फूड बेक्योल पाये जाते हैं ठीक है लाइसोसोम यू नो देट लाइसोसोम में बहुत सारे डाइजेस्ट्व एंजाइम भरे होते हैं तो लाइसोसोम विट डाइजेस्ट्व एंजाइम्स फूड बेक्योल ठीक है तो लाइसोसोम कंटेनिंग डाइजेस्ट्व एंजाइम फूड बेक्योल ठीक है फूड बेक्योल पहले क्या होता है एसडीक होता है और देन एलकलाइन होता है तो फूड बेक्योल फस्ट एसडीक देन एलकलाइन ठीक है in alkaline medium discipline medium में क्या होता है sorry in acidic medium in acidic medium prey is killed ठीक है acidic medium में prey को क्या किया जाता है मारा जाता है और उसके बाद alkaline medium में in alkaline medium digestion of starch protein ठीक है fat इन सब का digestion होता है ठीक है और cyclosis process भी देखने को मिलता है cyclosis is observed cyclosis भी देखा गया है ठीक है तो ये तो था digestion के बारे में कि पहले food vacuoles alkaline sorry acidic होते हैं उसके बाद alkaline हो जाते हैं acidic medium में prey को kill किया जाता है उसके बाद उसके अंदर जो भी protein, fat, carbohydrate, pyzar है उनका भीविन enzyme की साहता से digest किया जाता है ठीक है बात करते हैं respiration की respiration in amoeba ठीक है तो जो respiration होता है ये obligate obligate aerops होते हैं that means इनके पास oxygen की उपस्थिती के अलावा और स्वसन करने का कोई विकल नहीं है ठीक है तो ये कैसे हैं obligate aerops होते हैं और जो gaseous exchange होता है gaseous exchange take place by diffusion through body surface ठीक है body surface के द्वारा यहाँ पर कोई excretion के लिए special organs नहीं पाय जाते हैं इसलिए यहाँ पर जो excretion होता है वो body surface के द्वारा ही होता है और यह obligate aerops होते हैं ठीक है excretion की बात करें excretion तो जहाँ excretory products जो होगा वो होगा ammonia तो excretory product ammonia और ऐसे animals जिनमें excretory product ammonia होता है उसको कहते हैं अमीनो टेलिक और इस process को कहेंगे अमीनो टेलिज्म ठीक है और excretion में जो help करता है वो contractile vectules करता है और contractile vectules आपको पीछे बता गया कि यह आस्मो रेगुलेशन में भी साहता करता है that means body में salt और water को balance करने का कारी करता है और जो CV होते हैं पीछे आपको बताए गया कि यह एनौलागस होते हैं CV is एनौलागस और amoeba का ठीक है यह भी याद रखना है कि CV of amoeba is analogous to uriniferous tubule of frog यह लाइन बहुत याद रखिएगा ठीक है यूरीनी फेरस tubule of frog के एनौलागस होते हैं ठीक है एनौलागस होमोलागस एनौलागस का मतलब की origin समान नहीं है लेकिन function एक जैसे हैं ठीक है तो यह है contractile vacuoles उसके बाद बात करेंगे reproduction की तो उसके लिए आप इतना note के लिए फिरगला है reproduction यह बात करते हैं reproduction की तो reproduction में सबसे पहले हम बात करें तो यहाँ पी जो sexual reproduction देखने को मिलेगा वो absent होता है sexual reproduction absent in amoeba ठीक है उसके बाद asexual reproduction take place by various method ठीक है इसमें पहला है आपका binary fusion पीछे आपने पढ़ा है binary fusion क्या है it is simple ठीक है तो simple और most common simple and most common ठीक है simple और most common है ठीक है इसमें क्या होता है one parent divide होकर के two amoeba या daughter amoeba को जन्म देते हैं ठीक है और यह तब होता है जब अवेंडेंट मात्रा में अवेंडेंट food ठीक है optimum temperature maintain हो या available हो तब binary fusion देखने को मिलेगा ठीक है अगला है जो sporulation sporulation ठीक है क्या होते है unfavorable condition में amoeba multiplies होकर के क्या होते है अपने बहुत सारे spor का निर्माड करते हैं बीना किसी insistment के ठीक है उस प्रक्रिया को क्या कहेंगे sporulation during unfavorable condition amoeba multiplies and form spor without insistment और यह spor जन्मिने ठोकर के नए amoeba को जन्म देंगे ठीक है अगला है multiple fission and insistment multiple fission and insistment ठीक है तो amoeba क्या होता है एक सिस्ट बनाता है form सिस्ट सिस्ट मतलब चारो तरफ एक कडा आवरन बनाता है ठीक है और उसमें क्या होते है multiple division होता है तो multiple fission होगा ठीक है और कब adverse condition में in adverse condition ठीक है adverse condition में multiple fission देखने को मिलेगा तो यह तो था reproduction in amoeba एक टर्म आता है immortality of amoeba मतलब amoeba अमर प्राड़ी है ठीक है तो इसके बारे में क्या कहानी है जरा इसको देख लीजेगा immortality of amoeba ठीक है तो amoeba में क्या होते है great power of reproduction पाये जाते हैं अगर amoeba क्या है जतने भी divide होते हैं ठीक है तो इसमें regeneration का power भी पाये जाता है अगर जितने भी parts हैं अगर उसमें nucleus present हैं तो सभी parts क्या होते हैं कि नए amoeba को बनाने के लिए सक्षम होते हैं इसलिए इसको immortal के नाम से भी जाना जाता हैं तो highly power of reproduction या highly power of regeneration containing nucleus मतलब nucleus होना चाहिए ठीक है अगर nucleus है तो जितने भी parts में इसको हम बाट देंगे प्रतेक parts नहीं अमीबा को बनाएगा ठीक है और इसका कोई natural death नहीं होता है उसके पहले यह divide होकर के क्या होते है natural death not occur इसलिए इसको immortal कहा जाता है ठीक है और इसको explained किया गया है explained by germ plus theory of bisman theory of bisman ठीक है इन्होंने बताया क्या कि amoeba is not differentiated amoeba में क्या होते हैं somatoplasm और germ plasm नहीं पाय जाते हैं germ plasm not occur germ plasm, somatoplasm में यह सब पाय नहीं जाते हैं तो जिसके कारण क्या होते हैं यह एक पार्ट से दूसरे पार्ट में जब बढ़ते हैं तो एक से अधिक amoeba का निर्माड करते हैं ठीक है इसलिए इसको immortal के नाम से जानते हैं और इस टाइप का somatoplasm, germ plasm इस तरह का जो differentiation होता है वो multicellular या आगे वाले जो भी higher animal होते हैं उनको देखनी को मिलता है तो overall हमने दो पार्ट में amoeba के बारे में जाना तो आपको वीडियो कैसा लगा आप comment box में जरूर बताएं वीडियो को like subscribe कीजिए और मस्त से पढ़िए धन्यवाद